एंडिये की ओर से राश्टपती पत की उमिद्वार द्रोपदी मुर्मू आज जैपूर दोरे पर रहेंगी जैपूर एरपोर्ट पर उनका ग्रैंड वेलकम किया जाएगा कैसी क्या तैयारिया हैं आई आपको सीधे लिए चलते हैं जैपूर एरपोर्ट जहां पर हमारे समवाद अता मौझूद हैं दिनेश कसाना दिनेश क्या तैयारिया है कितने बज़े पहुँचने का यहां पर समय है और उसके बाद आगे की क्या तैयारिया बीजेपी की ओर से जैपूर में की गई है कि एंडिया की राष्टपति उम्मिद्वार द्रॉपदे मुर्मो आज जैपूर पहुंचेंगी और चूंकि पहले पहले नौ बज़े उनका जैपूर पहुंचने का कारेकरम था लेकिन समय में तबदिली हुई है चूंकि फ्लाइट लेट हुई है और पहुने दस बज़े वो जैपूर एरपोर्ट पर पहुंचेंगी जैपूर एरपोर्ट पर उनका स्वागत किया जाएगा बीजेपी के जो नेता है इसस्तान से वह इस बेट्यक में मौझोद रहेंगे विद्वीजेपी Coach है वह मौझव करेगी उनका ओर समर्थन की अपील मत और हुड़र समर्थन की इपील यहां पर जैप一次ं कि दोड़ पहले foreign साजा उमिद्वार थे विपक्स के यस्वंद सिना वो जैपूर आये थे विजे कॉंग्रेस विदायक दल के बैठक नोंने सरक्षरकत की थी प्रेस कॉंफरेंस भी नोंने की थी और आज एंडिये की जो केंडेट हैं द्रोब्दी मुर्मू वो जैपूर आ रही हैं बीजेप जैपूर दोरे पर द्रोब्दी मुर्मूर रहेंगी और उनका राजस्तानी परंपरा के अनुसार स्वागत किया जाएगा आदिवासी समाज से वो आती हैं तो आदिवासी वर्ग से उभी उनका यहाँ पर जगे-जगे स्वागत के कारिकरम रखे गए हैं और वो आदिव यहां पर किस प्रकार की खल्चल देखी जा रही है जैपूर एरपोर्ट पर कौन-कौन लोग पहुंच चुके हैं या कौन-कौन लोग पहुंचने वाले हैं फिलहाल क्या व्यवस्ता एयरपोर्ट के बाहर की गई है दर्श्कों को दिखाना चाहेंगे एक बार केमरामेन से क दिखाये कि वहां किस प्रकार की व्यवस्ता की गई है अब बिलकुल दिखेंगे मैं एक बार दिखाना चाहूंगा आपको फ्लाइट में देरी से है एक गंटे देरी से तो पहुंचेंगी उससे पहले का नजारा में आपको एक बार एरपोर्ट का दिखाऊंगा उनका जो जो लगातार अलग-अलग राज्यों में उनके साथ वहां पर रौपदी मुर्मू के साथ उनको लगाया गया है और अलग-अलग राज्यों में गजिन सिंग सेखावत वहां पर जा रहे हैं तो यहां पर सुरक्षय वश्ता है वो पूरी तरह से चाक्चोबन की गई है लगा हुआ है जब यहां पर पहुंचेंगी उससे पहले बीजेपी के जो नेता हैं गजिन सिंग सेखावत गुलाब चंद कटारिया नेता प्रतिपक्स हैं उपनेता प्रतिपक्स लाजिंदर आठोट पूर मुख्यमंत्री हैं वसंद्रा घाजी तमाम नेता यहां पर उनका लिए रवाना होंगी और होटल वहाँ पर एक पहले फॉर्मल मिटिंग होगी विदायक दल की सांसद के उसमें मौझूद रहेंगे और उसके बाद एक इन्फॉर्मल बैठेक होगी जिसमें वन तूवन वो सभी से विदायक और सांसदों से समभाद करेगी और बताया यह बीज़ा रहा है कि आदिवासी वर्ग के और से उनका स्वागत का कारकरम बिडला ऑडिटोरियम में भी रखा गया है चोकि आदिवासी वर्ग से आती हैं और अदिवासी वर्ग की और से उनका यहाँ कर पहली महिला अदिवासी राष्टति देश की होगी जो केंडिट NDA क कि और से उम्मिद्वार बनाई गई हैं तो उनका यहां पर भी जैपूर में जगे-जगे स्वागत का कारिक्रम रखे गए हैं। देखे उनका आज ही वापस लोटने का कारिक्रम है और चुकि आदिवासी वर्ख से आती हैं और बीजेपी इस तरह को पुरी तरह से बुना रही है कि अलग-अलग राज्यों में जिस तरह से द्रौपदी मुर्मू वहां पर जा रही है और समर्थन जुटाने का प्रियास ब पर पहुंचेंगे उनको रिसीव करने के लिए उनके अलावा यहां पर नेता प्रतिपक्स हैं गुलाबचंद कटारिया वो पहुंचेंगे राजंदर आठोरुप नेता प्रतिपक्स हैं बीजेपी के प्रदेशा अदेक से 37 पुनिया वो रिसीव यहां पर करेंगे तो इ राश्टपती पत्कियों मिद्वार दुरापदी मुर्मू जैपूर एरपोर्ट पहुंची गी जहां पर बीजेपी के नेता उनका जोर्दा स्वागत करेंगे